इक्षिन अफ्रीका समेट दुनिया के आदे से जादा देश हमारे गुलाम है। ऐसा कैसे हूँ जटता है दादी। भारत और पाकिस्तान को तो हमने 1947 में ही आजाद कर दिया था। बेटा इसी भ्रह्म में रखकर ही हमने भारत के लोगों को आज तक गुलाम बना रखा है। 1857 की तरह विद्रो होने वाला था। तब हमने गुप्त रूप से शासन करना ही ठीक समझा। जिससे आज भी हम भारत को खुले आम लूट कर गरीब और लाचार बना रहे है। दादी ये सुनकर खुसी तो बहुत हो रही है पर यकीन नहीं हो पारा। ठीक है ये बताओ कि क्या मुझे कभी भारत जाने के लिए वीजा की जरूरत पड़ी जबकि वहा के प्रधान मंत्री या राश्ट्रपती को इंग्लैंड में आने के लिए वीजा लेना पड़ता है। क्या तुम्हें पता है जब मैं 1952 में रानी बनी तो ब्रिटेन के साथ साथ भारत और पाकिस्तान की भी रानी घोशित हुई थी। क्या तुमने नहरू और सी राजगोपालाचारी के द्वारा ली गई शपत पड़ी होती तो यकीन आ ही जाता। कौन सी सपत। राजगोपालाचारी ने 21 जून 1948 को भारत का गवर्नर जनरल बनने पर शपत ली थी की। गर्नरल जनरल के पत पर इस मजेस्टी इच और शिक्स्त हैवामन के उपतरादिकारियों के ठीक प्रकार से सत्यता के साथ सिवा करो। देखा अगर भारत 15 अगस्त 1947 को आजाद हो गया था तो सी राजगोपालाचारी ने 21 जून 1948 को मेरे पिताजी के नाम की शपत आखिर क्यों ली। चलो दाधी मान लिया कि 15 अगस्त 1947 को दी गई आजादी जूटी थी। लेकिन 26 जनवरी 1950 में तो भारत के लोगों ने ना खुद का सम्विधान बना कर अपने देश को गंतंत्र भूसित कर लिया था। उसके बाद तो उनको आजाद मानना ही पड़ेगा। बेटा तुम बहुत भोले हो गंतंत्र शब्द का मतलब भी नहीं समझते। गंतंत्र का मतलब मालिक बनना नहीं होता। वहां का सम्विधान हमारा बनाया हुआ एक कानून ही तो है जिसका पालन वहां के हर एक आदमी को करना ही पड़ेगा। इसको समझने के लिए ये देखो इंडियन इंडिपेंडेंडेंस आक्ट 1947 इसमें सेक्शन 6 क्लॉस 3 को पड़ो। इसमें साफ साफ लिखा है कि भारत में कोई भी कानून बनाने का, रोकने का और हटाने का अंतिम निर्ने वहां का गवर्नर जनरल ब्रिटेन के राजा की अनुमती से ही कर सकता है। वहां का सम्विधान भी एक कानून ही तो है, जिसको हमारी अनुमती से गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी ने 26 जनवरी 1950 को माननता दी थी। इस समझोते के तहट हम जब चाहे 99 साल की लीज और सम्विधान को रद करके भारत में दोबारा से सीधे सीधे शासन कर सकते हैं। इसी बात को भारत सरकार ने भी एक सरकारी दस्तावेज में स्विकार किया है। कौन सा दस्तावेज? 1953 में राम नारायन द्वारा पूछे गए एक सवाल के जवाब में भारत सरकार ने अधिकारिक रूप से लिखकर भेजा कि ब्रिटिश नाशनालिटी आक्ट के अंदरगत भारत का हर व्यक्ति ब्रिटिश कानूनों के अधीन है और यह स्थिती भारत के गंतंत्र होने के बाद भी नहीं बदली है। यानि भारत के लोगों को हम आज भी अपने कानूनों के तहर सजा सुना सकते हैं। चाहे वे भारत का प्रदान मंत्री ही क्यों न हो तो क्या दादी वहां का प्रदान मंत्री लोगों का नहीं बलकि आपका सेवक है क्यों दुमें नहीं लगता दिल्ली के बुराडी इलाके में जिस जगा मेरे दादा जॉर्ज पंचम का राज्टिलक हुआ था उसी जगा मेरे कहने पर मनमोहन सिंग की सरकार ने कोरोनेशन पार्क बनवाना शुरू किया जिसमें हमारे दादा पढ़ दादा की मूर्तिया और हमारा एक विज़े स्तम लगा है और अब मोधी सरकार ने उससे भी जादा हजारो करोडो रुपया खर्च कर उस पार्क का निर्मार जल से जल पूरा करवा दिया इस तरह भारत के राश्ट्रपती भवन के सामने लगे खंबे पर मेरे सितारे का निशान देख सकती हूँ जो की मेरे मुकुट और चड़ी पर भी है जिसे मेरी इजाज़त बिना भारत में कोई भी हटा नहीं सकता और अगर भारत के किसी प्रधान मंत्री या राश्ट्रपती ने अपनी मा का दूद पिया हो तो मेरे उस सितारे के निशान और कॉर्णेशन पार्क को हटा कर दिखाए और आर्टी आई के जवाब में अगर भारत के राजपत्र पर यह लिख कर देदे की भारत के लोग वहां के सर्वोचिशासक हैं और प्रिटेन की रानी का भारत पर कोई अधिकार नहीं है तो मैं अपना सिहासन उस आदमी के लिए खाली कर दूदी दादी वहां के लोग इस पार्क और इस नगली आजादी का कोई विरोध नहीं करते हैं दादी बाकी तो समझ गया पर उनका राष्ट्रगान हमारा गुनगान कैसे बताओ ना दादी जन गनवन के बारे में मैं तुम्हें बात में बताऊंगे जी दादी लॉंग लिव ब्रिटिस, लॉंग लिव क्वीन नमस्का साथियो, मेरा नाम अंकित है और मैं मुरादाबाद के छोटे से गाउं से हूँ मैं एक साधरान किसान परिवार से हूँ ये बीडियो अभी आप लोगों ने देखा हो सकता है कि इस बीडियो की सारी बात है आप लोगों को सच ना लगे लेकिन साथियो बास्विक्ता यही है कि इस बीडियो की एक एक बात सच है और जिन लाखों लोगों ने इस देख को आजात कराने के लिए अपनी कुर्वानिया दी उनका सबना आज भी अधूरा का अधूरा है आज भी ब्रेटेन की नानी का सासन भारत पर होना उन सारे सहीदों का अफमान है मैं नहीं जानता कि इस देख से ब्रेटेन की सासन कांत कैसे होगा लेकिन इसके लिए मैं हर संभव योगदान करने के लिए तयार हूँ और मुझे लगता है कि साइद इसी को देख बक्ती कहते हैं सिर्फ भारत माता की जैवोन ले से कोई देख बक्त नहीं हो जाता जो देख के सम्मान के लिए थोड़ा सा भी योगदान ना कर पाए वो देख बक्त कहलाने के लायक नहीं होता साथियो ये वीडियो तो मातरिक शुरुआत है आने वाले वीडियो में हम इससे भी गहरे राजों से परदा उठाएंगे मैं ये जानता हूँ कि देख का मीडिया इन चीजों को आप लोगों तक नहीं पहुँचाएगा इसलिए केवल अब देख प्रेमियों से ये उम्मीद बची है अगर आप भी देख वक्त हैं तो नीचे दिये के नमबर पे एक मिड्सकॉल दें जिससे आने वाले समय की वीडियो की जानकारी हम आपको पहुँचा सकें जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये सच पहुँच सके मुझे बिस्वास है कि जिस दिन भारत के सारे देशवक्त लोग इखटा हो जाएंगे उस दिन ना सिर्फ भारत से विल्टिश शासन का अंत होगा बल्कि इंग्लियन की रानी भारत के लोगों के पैरों में गिर कर उनसे माफी मांगेगी साथियों जिस दिन भारत आजाद हो जाएगा उस दिन भारत से गरीवी, बेरोजगारी, भुकमरी, आतंगबाद जैसी समस्यां खत्म हो जाएंगी और भारत एक बार फिर से बिस्व गुरू और समरत भारत बनके खड़ा होगा इसलिए आपसे उम्मीद है कि आप हमारा से योग करेंगे भारत माता की जै, इंगलाब, जिन्नवाद